हजारों वर्षों से वनों में रहने वाले जनजातीय समाज में जन्मे स्वर्गीय कार्तिक ओरओं जी का अनन्य साधारण व्यक्तित्व एवं कृतित्व पीढ़ियों तक हमारा मार्गदर्शन करता रहेगा। एक उच्च विद्या विभूषित और पेशेवर इंजीनियर होने के कारण उनके सामने अनेक अवसर उपलब्ध थे, परंतु जिस समाज से आए थे उसकी सेवा करने में ही उन्होंने अपने जीवन लक्ष्य निर्धारित किया। जनजातीय समाज का विकास एवं उसमें आने वाली बाधाओं संबंधी उनके पास दो दृष्टि थी। उन्होंने संसद एवं उसके बाहर समाज में बिना लाग लपेट के मुखर होकर इस संदर्भ में बातों को रखा। यही एक कारण है कि उनके स्वर्गवास के इतने वर्षों के बाद भी उनके विचारों की प्रासंगिकता थोड़ी भी कम नहीं हुई है। स्वर्गीय कार्तिक ओरओं जी को उनके सहकारी एवं अनुयायी बाबा कार्तिक ओरओं साहेब के नाम से पुकारते थे। जनजातीय समाज के ये अत्यंत मेधावी एवं उच्च विद्या विभूषित नेता थे। अपने लोगों के प्रति उनकी अत्यधिक प्रतिबद्धता के कारण उन्होंने तीन बार लोहरदगा संसदीय क्षेत्र का प्रतिनिधित्व लोकसभा में किया। ये अपनी कड़ी मेहनत और समाज और राष्ट्र की सेवा करने के जुनून के बल पर भारत सरकार के विमानन और संचार मंत्री भी बने। भारत के जनजातीय समाज के उत्थान के लिए ये आजीवन प्रतिबद्ध रहे एवं उनके धर्म संस्कृति की बाहरी आघातों से रक्षा के लिए सदैव जागरूक रहे। बाबा कार्तिक ओरओं का जन्म 29 अक्टूबर 1924 को झारखंड राज्य के गुमला जिले के करौंदा लीटाटोली नामक गांव में हुआ। पिताजी का नाम जयरा ओराम और माताजी का नाम बिरसी ओराम था। 1942 में गुमला से हाई स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने साइंस कॉलेज पटना से इंटरमीडिएट की परीक्षा पास की। आगे चलकर उन्होंने Bihar college of engineering Patna से इंजीनियरिंग में स्नातक की पढ़ाई पूरी की। इसके बाद ये इंग्लैंड चले गए और royal college of science and technology Glasgow और Battersea college of technology London विश्वविद्यालय से इंजीनियरिंग में अपनी आगे की पढ़ाई पूरी की। उन्होंने लंदन के लिंकन इन में बार एट लॉ का भी अध्ययन किया। भारतीयों के लिए ये गर्व की बात है कि इंग्लैंड में अपने नौ वर्षों के निवास के दौरान उन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में ब्रिटिश सरकार के लिए दुनिया के सबसे बड़े स्वचालित पावर स्टेशन का डिजाइन तैयार किया। आज इसे हिंकले न्यूक्लियर पावर प्लांट के नाम से जाना जाता है।
उसके बाद कार्तिक ओरओं उन्नीस सौ इकसठ में भारत लौटे और उन्होंने एच ई सी यानी कि heavy engineering corporation limited Ranchi में अधीक्षक निर्माण, इसके साथ ही उन्होंने बी ए यू यानी कि बिरसा एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी रांची और सेंट्रल लाइब्रेरी के भवन का भी डिजाइन तैयार किया। बाद में उन्हें उप मुख्य डिजाइन इंजीनियर के पद पर पदोन्नत किया गया, लेकिन उस समय छोटा नागपुर के जनजातियों की स्थिति को देखते हुए उन्होंने समाज के लिए काम करने का संकल्प लिया और उन्नीस सौ बासठ में राजनीति में प्रवेश किया। आचार्य विनोबा भावे जी के नेतृत्व में 1968 में जब भूदान आंदोलन तेज हो रहा था, तब जनजातियों की जमीन सस्ते दामों पर बेची जा रही थी। इसी समय में कार्तिक ओरओं जी ने श्रीमती इंदिरा गांधी से अपील की कि जनजातियों को उनकी भूमि से वंचित करके भूमिहीन होने से बचाएं। ये तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती गांधी को मनाने में सफल रहे और इस मुद्दे पर अधिनियम बनाकर जनजातियों की खोई हुई भूमि को वापस पाने का व्यवस्था की गई। श्री कार्तिक ओरओं के अथक प्रयासों के कारण ही रांची में बिरसा कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। उन्होंने ट्राइबल सब प्लान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, जिसके आधार पर वर्तमान में केंद्र और राज्य सरकारें जनजातियों के विकास के लिए विभिन्न विकास योजनाएं चला रही है।